हाय, आज मैं आपको Fleetly का फ्लीट मैनेजर मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। सबसे पहले आप प्ले स्टोर पे जाकर वहाँ Fleetly टाइप कीजिए, सो ये सब निकलेगा। उसके बाद आप वो फ्लीट मैनेजर ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद वे ऐसा दिखेगा। उसके बाद नीचे में आप फाइव स्टार रेटिंग्स पे दे दीजिए। उसके बाद ओपन कर लेते हैं। सो ये है Fleetly का ऐप, ऐसा दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे मैं हम लोग लेफ़्ट में जाते हैं। यहाँ पे आप प्रोफाइल में भी जाके अपना प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हो, नेम और ईमेल, फ़ोन नंबर क्लिक करके। उसके बाद सबमिट में क्लिक कर देंगे। राइट साइड पे जाने से आपको कस्टमर सपोर्ट दिखेगा। वहाँ पे अगर आपको कुछ क्वेश्चंस या क्वेरीज है तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो। और अगर आपको कुछ कंप्लेन है, कंप्लेन रेज करना है तो यहाँ पे आप क्रिएट ए टिकट में टिकट में जाकर आपका नेम, ईमेल और सब्जेक्ट दबाकर कंप्लेन रेज कर सकते हो। और अगर आपको डिवाइस में कुछ प्रॉब्लम है तो वो आप स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पे अपलोड भी कर सकते हो। उसके बाद I am not a robot में क्लिक करके सेंड कर दीजिए। उसके बाद हम लोग होम पे आ जाएंगे। यहाँ पे अगर आपका ड्राइवर अच्छे से ड्राइव कर रहा है तो ग्रीन आएगा, अगर वो एवरेज है तो ऑरेंज आएगा और बैड है तो रेड आएगा। यहाँ पे Fleetly लाइव कस्टमर डिवाइसेस के बारे में देखते हैं। ड्राइविंग में है कार तो ग्रीन आएगा, ऑफलाइन पे है तो ग्रे आएगा, और अगर पार्किंग में है, थ्री डेज से ज़्यादा पार्किंग में है तो यह ब्लू आएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो on time, idle time, daily trips, events, distance, fleet utilization सब दिखेगा यहाँ पे। उसके बाद आप मैप पे जाइए। मैप पे जाने से ये ऐसा दिखेगा। इस पर डबल टैप करिए, आपकी कार देख सकोगे आप। डबल टैप करने से यहाँ थ्री ऑप्शंस आए हैं। सबसे पहले वन ऑप्शन में जाके देखते हैं। सो यहाँ पे ट्रिप्स not found बोल के लिखा है, आपका कार ने ट्रिप्स कहीं नहीं गया मतलब। सो फिर सेकंड ऑप्शन में जाते हैं। अगर आपको किसी के साथ ये लोकेशन शेयर करना है तो आप वो भी कर सकते हो थ्रू व्हाट्सएप, ईमेल और एसएमएस। उसके बाद आप यहाँ से शेयर कर दीजिए। फिर हम लोग थर्ड ऑप्शन में जाते हैं। थर्ड ऑप्शन में आपको सीधे आपको मैप पे लेके जाएगा। आपका गाड़ी का और आपका डिस्टेंस कितना है वो आप देख सकते हो इस पे थर्ड ऑप्शन पे। सो उसके बाद व्हीकल्स हैं। व्हीकल्स पे अगर ये green light on and off हो रहा है तो मतलब आपका व्हीकल ऑन में है, और अगर ये ग्रे पे है तो मतलब आपका व्हीकल ऑफ पे है, और अगर ये ब्लू पे है तो मतलब आपका कार पार्किंग में है। इवेंट्स में जाने से आप यहाँ पे देख सकते हो कि कितने बार जियो ऑफेंस हुआ है, ओवर स्पीड कितने बार लिया है, कहीं का कहाँ पे लिया है, वो सब आप देख सकते हो यहाँ पे।
फिर वीडियोस पे जाने से अगर आपका डिवाइस वीडियोस वाला है तो आप यहाँ पे वीडियोस भी देख सकते हो। और मोर पे जाने से आपको यहाँ पे सब FEATURES मिलेगा, लाइक रिप्ले, Geofence और रिपोर्ट्स। रिप्ले मतलब आप अपने पिछले हिस्ट्री भी देख सकते हो। Geofence आप में आप वहाँ एक लिमिट सेट कर सकते हो कि आपका vehicle का। और रिपोर्ट्स में अगर आप आपको रिपोर्ट्स कुछ क्रिएट करना है, रिपोर्ट्स कुछ देखना है, लास्ट मंथ का, लास्ट वीक का, डेली रिपोर्ट्स सब आप देख सकते हो। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.